Hello students, I am Gajendra Sharma welcoming you to Adda247 school. In this video we are going to discuss reduce and deleted portion of our syllabus. तो हम लोग जानने वाले हैं कि हमारा जो Syllabus है पूरा का पूरा जो टर्म टू के अंदर आने वाला है उसके अंदर कौन-कौन सा जो पोर्शन है वो डिलीट किया गया है और उसके अलावा जो रिड्यूस किया गया है। तो आप लोगों को पूरी की पूरी इंफॉर्मेशन मैं यहाँ पे देने के लिए आया हूँ, क्योंकि रेगुलरली स्टूडेंट्स के मैसेजेस मेरे पास आ रहे थे कि सर हमारा Syllabus क्या है, कौन-कौन सा पोर्शन है जो उसमें से डिलीट हो गया है और कैसे हमें प्रिपरेशन करनी है। सारी चीजों को हम लोग अच्छे से समझने वाले हैं। तो सबसे पहले देखिए, अगर मैं Syllabus की बात करूं आप लोगों के, तो इस Syllabus के अंदर हमारे जो चैप्टर्स टोटल आने वाले हैं वो चैप्टर्स आने वाले हैं बेटा सेवन सेवन हमारे चैप्टर्स आने वाले हैं अगर मैं थ्योरी की बात करूं। और इसके अलावा जो इनके मार्क्स हैं वो है थर्टी फाइव मार्क्स। क्या है? थर्टी फाइव मार्क्स के टोटल आने वाले हैं। सेवन चैप्टर्स हैं, थर्टी फाइव मार्क्स के आने वाले हैं। अब हम लोग देखते हैं सर किस किस चैप्टर का कितना वेटेज है और इसके यूनिट्स हैं, उन सबको हम लोग जानने की कोशिश करते हैं। तो सबसे पहले अगर मैं बात करूं चैप्टर जो हमारे आने वाला है वो है चैप्टर नंबर एट, जिसका नाम है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स। क्या है? इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स। इसके अंदर हम लोग देखेंगे कि कितने टाइप्स की हमारी वेव्स होती हैं, उसके अलावा डिस्प्लेसमेंट करंट क्या होता है, सारी चीजों को हम लोग अच्छे से समझने वाले हैं। और उसके बाद में हम लोग देखेंगे वो है चैप्टर नंबर नाइन, जिसका नाम है ray optics and optical instruments, जिसके अंदर हम लोग देखेंगे कि सर हमारा प्रिज्म के थ्रू हम लोग रिफ्लेक्शन देखते हैं वो क्या होता है। उसके अलावा हम लोग बात करें रिफ्लेक्शन क्या होता है, रिफ्लेक्शन क्या होता है, और सनराइज होता है, सनशाइन होता है, सर उसके पीछे क्या लॉजिक होता है, रेनबो होता है उसके पीछे क्या लॉजिक होता है। फिर हम लोग देखेंगे ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट्स की, सर हमारा माइक्रोस्कोप क्या होता है, टेलीस्कोप क्या होता है, सारी चीजों को हम लोग समझने वाले हैं। फिर हम लोग देखेंगे वेव ऑप्टिक्स को कि सर हमारा वेव ऑप्टिक्स क्या होता है चैप्टर नंबर टेन के अंदर। और ये तीनों के तीनों जो चैप्टर्स हैं ये हमारे टोटल जो है वो है सेवनटीन मार्क्स के। कितने हैं बेटा? सेवनटीन मार्क्स के, यानी कि सर ये सेवनटीन मार्क्स को क्या कर रहे हैं, कैरी कर रहे हैं। तो हम लोगों को इसको अच्छे से पढ़ लेना है जिससे हमारे सेवनटीन मार्क्स अच्छे से हमारे हो जाए। फिर हम लोग आगे बढ़ेंगे तो आगे, आगे हमें पढ़ना है चैप्टर नंबर इलेवन, जिसका नाम है dual nature of radiation and matters. क्या है उसको हम लोगों को देख रहे हैं। फिर हम लोग बात करें आगे तो ट्वेल्व चैप्टर जो हमारा है वो है एटम्स और थर्टीन हमारा है न्यूक्लियाई। एटम और न्यूक्लियाई, इन तीनों की अगर मैं बात करूं तो ये तीनों के तीनों जो है चैप्टर्स ये हमारे इलेवन मार्क्स क्या कर रहे हैं, कैरी कर रहे हैं, यानी कि सर इलेवन मार्क्स हमारे इनसे डिसाइड हमारे होने वाले हैं। क्या होने वाले हैं बेटा? इलेवन मार्क्स हमारे डिसाइड होने वाले हैं। फिर हम लोग बात करें चैप्टर नंबर फोर्टीन में, और चैप्टर नंबर जो फोर्टीन है उसका नाम है semiconductor, electronics, materials, devices and simple circuit. Sir हमारे सिंपल सर्किट्स कौन कौन से होते हैं, कौन से हमारे लॉजिक गेट्स होते हैं, पीएन जंक्शन क्या होता है, रेक्टिफायर क्या होता है, रेक्टिफायर के अंदर हाफ वेव रेक्टिफायर क्या होता है, फुल वेव रेक्टिफायर क्या होता है, सारी चीजों को हम लोग अच्छे से करने वाले हैं, एक एक चीज को कवर करने वाले हैं। और ये हमारा जो है ये है हमारा सेवन मार्क्स का, यानी कि सर अगर हम लोग बात करें टर्म टू के थ्योरी Syllabus की, तो थ्योरी हमारा कितना है बेटा, थर्टी फाइव मार्क्स का है। क्या है? थर्टी फाइव मार्क्स का है, यानी कि सर सेवन चैप्टर्स हैं, थर्टी फाइव मार्क्स के हैं। अब बात आती है कि सर इसको हमने पूरा जान लिया है कि Syllabus के अंदर क्या क्या आने वाला है, बट सबसे बड़ी बात ये होती है कि सर हमको पढ़ना क्या है, क्या हमारा डिलीटेड पोर्शन है, क्या हमारा इसके अंदर से रिड्यूस किया गया है, उसको हम लोग अब जानने की कोशिश करते हैं एक एक करके कि सर कौन से चैप्टर में से कौन सी चीज को हटाया गया है। तो सबसे पहले अगर मैं बात करूं डिलीटेड पोर्शन की, किसकी बात करें बेटा, डिलीटेड जो हमारा पोर्शन है, Syllabus है, तो उसकी हम लोग बात करें तो चैप्टर नंबर 8 की अगर मैं बात कर रहा हूं, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स है, तो उसके अंदर जो आप लोगों का डिलीट किया गया है वो किया गया है basic idea of displacement current. यानी कि सर जो बेसिक आइडिया जो हम लोग देखते हैं कि कैसे ये हमारा डिस्प्लेसमेंट आया, कैसे नहीं आया, उन सारी चीजों को हमें नहीं पढ़ना है, सिर्फ और सिर्फ हमें डायरेक्ट डिस्प्लेसमेंट करंट को पढ़ना है, जो हमारा क्या होता है, आईसी होता है। क्या होता है बेटा, आईसी हमारा होने के बाद, और आईसी होता है, और आईसी आईडी हमारा क्या होता है बेटा, ये हमारा होता है डिस्प्लेसमेंट करंट। क्या होता है, डिस्प्लेसमेंट करंट हमारा ये होता है। क्या होता है, डिस्प्लेसमेंट करंट हमारा ये होता है। अगर मैं बात करूं तो इसकी क्या होता है, डिस्प्लेसमेंट करंट, ये हमारी क्या होती है, डिस्प्लेसमेंट करंट होता है। किसकी बात कर रहा हूं, आईडी की। और आईसी हमारा होता है ना बेटा, ये हमारा होता है कंडक्शन करंट। क्या होता है, कंडक्शन करंट। तो इसके बाद हम लोगों को इनकी रिलेशनशिप देखने सर आईसी और आईडी में क्या रिलेशनशिप है, कैसे ये होता है, उन सारी चीजों को हमने देखना। बट इसके अंदर जो ये बेसिक आइडिया है कि ये कैसे आया डिस्प्लेसमेंट करंट, उसको हमें नहीं पढ़ना है। फिर रे ऑप्टिक्स की अगर मैं बात कर रहा हूँ, यानी कि ऑप्टिकल जो इंस्ट्रूमेंट और रे ऑप्टिक्स हमारा चैप्टर नंबर 9 है, इसके अंदर हमें क्या नहीं पढ़ना है जो हमारा डिलीट हो, हो चुका है, तो ये है reflection of light, spherical mirrors है और मिरर फॉर्मूला, ये हमें नहीं पढ़ना है। इसके अलावा अगर हम, हम, हम आगे बात करूं तो ये हमारा है scattering of light, blue colour of sky, ठीक है बेटा, और reddish appearance of the sun at sunshine और सनसेट। यानी कि सर इनको हमें नहीं पढ़ना है, इनको क्या करना है, इनको छोड़ देना है कि इसके अंदर कैसे चीजें होती हैं। यानी कि इसके अंदर जो पोर्शन बचा हुआ है वो किसका बचा हुआ है, रेनबो। क्या है, रेनबो की मैं बात कर रहा हूं। किसकी बात कर रहा हूं बेटा, रेनबो की मैं बात कर रहा हूं कि रेनबो वाला सेक्शन इसके अंदर बचा हुआ है। फिर हम लोग देखेंगे कि सर और किस कौन सी चीज बची हुई है वो हमें छोड़नी है, वो है sir resolving power of microscope and the astronomical telescope, हमें वो नहीं दे पढ़ना है। फिर उसके बाद में हमारा जो पोलराइजेशन होता है उसको हमें छोड़ देना है। उसके अलावा अगर मैं बात करूं तो वो है प्लेन पोलराइज्ड लाइट हमारी क्या होती है, और उसके अलावा ब्रेस्टर्स लॉ क्या होता है, use of plane polarise light और पोलराइड हमारी क्या होती है, उसको हमें छोड़ देना है। ठीक है भाई, उसको हमें छोड़ देना है। यानी कि सर इसके अंदर अगर मैं बात करूं नाइन्थ जो चैप्टर है, इसके अंदर हमारा बहुत सारी चीजों को हटा दिया गया है, जिससे क्या है आप लोगों को बेनिफिट हो और आप लोग जो आप लोगों का जो टाइम है टर्म 2 का, उसको इजीली आप लोग उससे पहले Syllabus को कवर कर सको। इसलिए इन्होंने क्या किया, इस पोर्शन को हटा दिया है। टेंथ चैप्टर की बात करें तो टेंथ चैप्टर के अंदर से कुछ भी नहीं हटाया, यानी कि sir tenth chapter wave optics है, उसके अंदर जितनी बातें हैं वो सारी की सारी उसमें इंक्लूडेड है, उसको नहीं हटाया गया है। आगे मैं बात करूं चैप्टर नंबर 11 की, तो चैप्टर नंबर 11 के अंदर जो हमारा, जिसका नाम क्या था, dual nature of radiation and matter था, इसके अंदर जो हमारा हटाया गया है कि सर इसके अंदर हमें जो यूज नहीं करना वो क्या है, डेविसन जर्मर हमारा जो एक्सपेरिमेंट है वो हमें क्या है नहीं पढ़ना है, उसको क्या है हटा दिया गया है। आप लोगों के जो Syllabus है उससे क्या कर दिया गया है, डिलीट कर दिया गया है, तो उनको क्या है नहीं पढ़ना है टर्म 2 के लिए।
नेक्स्ट अगर मैं बात करूं चैप्टर नंबर थर्टीन, चैप्टर नंबर जो थर्टीन है वो हमारा क्या है, न्यूक्लियाई है। तो न्यूक्लियाई के अंदर हमें क्या नहीं पढ़ना है, तो इसके अंदर सबसे पहले हमें रेडियो एक्टिविटी है वो नहीं पढ़ना है। उसके अलावा अल्फा, बीटा और गामा जो हमारे पार्टिकल्स होते हैं यानी कि सर रेज होते हैं उनको हमें नहीं पढ़ना है, उनकी जो प्रॉपर्टीज होती हैं उनको भी हमें नहीं पढ़ना है। फिर हमें देखना है सर उसके अलावा और क्या नहीं पढ़ना है, तो रेडियो एक्टिव, अ, डीके जो लॉ होता है, हाफ लाइफ और मीन लाइफ जो होती है उसको हमें छोड़ देना है, उसको क्या है छोड़ देना है हमें। उसके अलावा हमारा क्या होता है sir, binding energy per nucleon and its variation with mass number, वो हमें क्या है उसको भी छोड़ देना है। यानी कि सर थर्टीन चैप्टर है और हमारा जो नाइन्थ चैप्टर है जिसके अंदर से सबसे ज़्यादा चीज़ों को रिड्यूस किया गया है, चीज़ों को क्या किया है डिलीट किया गया है, सबसे ज़्यादा उसी में से किया गया है, क्योंकि ये चैप्टर्स क्या है थोड़े हमारे लंबे और थोड़े बड़े चैप्टर्स हैं, इसलिए क्या है इनमें से ज़्यादा चीज़ों को रिड्यूस किया है। आगे अगर मैं बात करूँ चैप्टर नंबर फोर्टीन, बेटा ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसका नाम क्या था, सेमीकंडक्टर इलेक्ट्रॉनिक्स। यानी कि सर हम लोग जो पढ़ने वाले हैं सेमीकंडक्टर पे पढ़ने वाले हैं, क्योंकि आप लोगों को मैंने बताया था कि सर हम लोग जो चीज़ों को पढ़ते हैं वो तीन टाइप से पढ़ते हैं, एक तो होता है कंडक्टर, इंसुलेटर, उसके अलावा हमारा होता है सेमीकंडक्टर। तो सेमीकंडक्टर के अंदर जो हम लोग देखने वाले हैं वो जो पूरा का पूरा देखने वाले हैं, उसके अलावा जो हमारा रिड्यूस हुआ है वो कौन कौन सा है सर, सेमीकंडक्टर इलेक्ट्रॉनिक्स में अगर मैं बात करूँ तो मटेरियल्स, डिवाइसेस और सिंपल सर्किट, ये हमें क्या है छोड़ देना है। उसके अलावा जेनर डायोड और उनकी जो कैरेक्टरिस्टिक्स है उसको छोड़ देना है, और Zener diode as a voltage regulator, voltage regulator उसको भी क्या है छोड़ देना है। यानी कि सर हमारा बहुत सारा डिलीटेड पोर्शन है जो हमें क्या करना है छोड़ देना है, जिसको क्या है बिल्कुल हमें देखना ही नहीं है। क्योंकि देखिए स्मार्ट पढ़ाई क्या होती है बेटा, स्मार्ट अगर मैं स्टडी की बात करता हूं तो वो यही होती है कि सर हमें जितना पढ़ना है ना, जो हमारे एग्जाम रेलिवेंट है उस चीजों को हमें पढ़ना है, जिससे क्या है हमारे पूरे में से पूरे मार्क्स आ जाएं और हम लोग एग्जाम के अंदर टॉप कर जाएं। बस ये चीज हमारे लिए सबसे बड़ी चीज होती है। तो आप लोगों को क्या करना है, जितने मैंने आपको चीजें बताई हैं इनको छोड़ देना है और इनके अलावा जो बची हुई चीजें उनको क्या है अच्छे से प्रिपेयर कर लेना, क्योंकि अगर ये चीजें हट गई हैं तो आप लोगों के लिए बहुत सारी चीजें ऐसी हैं जो बची हुई हैं उनको अच्छे से आपको तैयार कर लेना है। ठीक है बेटा, अच्छे से क्या करना है तैयार कर लेना है। तो आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद अड्डा 24/7 स्कूल से जुड़ने के लिए। अगर आप लोगों को ये चीज़ अच्छी लगी है तो आप लोगों को इसको लाइक करना है, शेयर करना है, कमेंट करना है, और अगर कोई डाउट है कहीं पे तो उसको कमेंट सेक्शन के अंदर देना है। तो आप सभी का again thank you so much.